पता है यार, मेरा ना एकदम से मीठा खाने का मन हुआ तो मैंने सोचा यार कुछ मीठा क्या बनाऊँ मैं। तो मेरे दिमाग में आया यार, वैसे तो बाकी सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा लेट बनती हैं और बहुत ही मुश्किल से बनकर तैयार होती हैं। तो मेरे दिमाग में आई, मेरे, मैंने एकदम से गेहूँ का आटा देखा तो मेरे दिमाग में आई कि क्यों ना मैं आज आटे के पेड़े की रेसिपी बनाऊँ। तो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का Swati ki Desi rasoi में। आज मैं आपके लिए आटे के पेड़े की रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो चलिएगा फिर देर किस बात की है, बनाना स्टार्ट करते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आटे के पेड़े। तो देखिएगा, आटे के पेड़े बनाने के लिए मैंने एक कप आटा लिया है। आपके घर में अगर कप नहीं है तो आप कटोरी से भी माप के ले सकते हैं। तो चलिएगा, अब मैं स्टेनर से आटे को जो है ज़रूर से हमें छानना बहुत ही ज़रूरी होता है, क्योंकि आटे के अंदर जो मोटे पार मोटे पार्टिकल्स होते हैं वो हमारे पेड़े को बहुत ही मतलब अच्छा सा टेस्ट नहीं देंगे और उससे जो स्मूथनेस आती है पेड़े के अंदर वो भी नहीं आएगी। तो ये देखिएगा, कुछ मोटे पार्टिकल्स थे आटे के अंदर तो वो छलनी के ऊपर आ गए हैं। तो देखिएगा, अब हमें बिल्कुल स्मूथ सा आटा जो है बिल्कुल मिल गया है। तो चलिएगा, चलते हैं अब गैस की तरफ। तो मैंने ये कढ़ाई रख ली है, अब मैं आटे को अच्छी तरीके से भून लूँगी। तो चलिएगा, अब हम आटे को बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से भून लेते हैं। और भूनते वक्त इस बात का ज़रूर से ध्यान रखिएगा कि जब आँच हो वो आँच को बिल्कुल आपको लो रखना है, क्योंकि अगर आप तेज़ आँच पे करेंगे तो आटा आपका भुन तो ज़रूर जाएगा, कलर तो आ जाएगा, पर जो इसका नेचुरल टेस्ट होता है जो बिल्कुल धीमी धीमी आँच पर पकाने से आता है वो बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो आपको पेड़े बनाते वक्त इस बात का ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखना है कि आटे को बिल्कुल लो आँच पर ही इसको सेकना है। जितना ही आप इसको लो आँच पे सेकेंगे और चलाते चलाते सेकना है ताकि जो है हर तरफ से बिल्कुल इक्वली कलर आए। तो चलिएगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से बिल्कुल लो आँच पर हम आटे को सेक लेते हैं। आटे को सेकना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो देखिएगा, आटे का कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है। तो ये मैंने चार से पाँच हरी इलायची ली थी, जिसको मैंने मूसली के अंदर अच्छी तरीके से कूट लिया था। अगर आपके पास इलायची का पाउडर हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास नहीं था तो मैंने तीन चार इलायची पड़ी थी मेरे पास, तो मैंने उसको कूट कर उसका पाउडर बना लिया था। तो चलिएगा, अब हम फिर से गैस को ऑन कर दिया है और अच्छी तरीके से अब फिर से इसको भून लेते हैं बिल्कुल ब्राउन होने तक। तो इसी तरीके से हमें आटे को भूनते रहना है जब तक से अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगती है और इसके अंदर एक अच्छा सा वो नहीं आने लगता है। तो देखिएगा, इसको स्मूथ सा टेक्सचर देने के लिए मैंने इसके अंदर कॉर्नफ्लावर का यूज़ किया है। तो मैंने इसके अंदर एक चम्मच कॉर्नफ्लावर डाला है, जो नॉर्मली अरारोट आता है वो डाला है मैंने इसके अंदर। तो चलिएगा, अब हम सारे मिश्रण को अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। अब अरारोट डालने के बाद हम इसको बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से पका लेंगे। और मैं बार-बार आपसे बोल रही हूँ कि गैस को बिल्कुल लो मीडियम आंच पर ही पकाना है आपको रख के।
जितना ही आप मध्यम आंच पे इसको पकाएंगे, पेड़े आपके बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होंगे। तो देखिएगा, आटे के अंदर बिल्कुल इक्वली कलर आ गया है और आटा बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से भुन चुका है। बिल्कुल लो आंच पर मैंने आटे को भूना है। तो देखिएगा, मैंने गैस के ऊपर से आटे को उतार लिया है। तो ये मैंने चीनी ली है एक कप। तो चलिएगा, अब मैं इसको अच्छी तरीके से मिला लूँगी। तो एक कप मैंने आटा लिया था तो मैंने एक कप से थोड़ा कम मैंने चीनी ली है, क्योंकि मीठा है तो मीठा तो होना ही चाहिए। तो मीठा आप अपने अनुसार कर सकते हैं, ज़्यादा या कम। तो मैंने एक कप से कम मैंने इसके अंदर मतलब आधा कप ही मैंने इसके अंदर चीनी का पाउडर ऐड किया है। चीनी को मैंने मिक्सर ग्राइंडर के अंदर पीस लिया था तो मैंने वो यूज़ किया है। आपके पास बूरा हो तो आप वो भी कर सकते हैं। तो चलिएगा, गैस के ऊपर से मैं उतार के इसलिए इसके अंदर चीनी मिला रही हूँ, क्योंकि अगर आप गैस के ऊपर डायरेक्ट करेंगे तो इसके अंदर गांठें पड़ने के चांसेस रहते हैं। तो चलिएगा, फिर से मैंने इसको गैस के ऊपर रख दिया है। अब गैस के ऊपर रखने के बाद अब हम इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे और इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो ये देखिएगा, मैंने ये साठ एम एल मैंने क्रीम ली है मतलब ये चार से पाँच चम्मच क्रीम होगी। जो नॉर्मली घर की मलाई होती है, घर के दूध के ऊपर की जो मलाई होती है, आप उसको भी अच्छी तरीके से मतलब घोल के उसको, उसके गुठलियों को मार के भी आप उस, इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे पास क्रीम रखी थी तो मैंने क्रीम का ही नॉर्मल यूज़ कर लिया। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो आप आप मलाई का यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके पास मलाई भी नहीं है तो फिर आपको इसके अंदर घी का यूज़ करना पड़ेगा। और अगर घी भी नहीं है तो आप इसके अंदर दूध का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिएगा, तीन से चार चम्मच मैंने इसके अंदर दूध का यूज़ किया है। तो चलिएगा, अब हम इसको अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। मतलब जब तक ये अच्छी तरीके से इक्वली मिल नहीं जाता है, तब तक हमें इसे अच्छी तरीके से मिला लेना है। आप चाहें तो इस टाइम पर गैस को ऑफ़ कर सकते हैं और मैंने भी गैस को ऑफ़ कर दिया है, क्योंकि अगर गैस जली रहेगी, क्योंकि इसको मिलने में काफ़ी टाइम लगता है तो जो आपका डो है वो जल जाएगा। तो देखिएगा, मैंने अच्छी तरीके से मिला लिया है और गैस के ऊपर से उतार लिया है। तो मैं अब आपको बाइंड करके दिखा देती हूँ कि अच्छी तरीके से बाइंड होने लगा है। तो इस तरीके से मैं अपने हाथों पर घी लगाऊंगी और इस तरीके से थोड़ा सा मिश्रण उठाकर अपने हाथ पर रखूँगी। तो चलिएगा, अब मैं आपको इसको दिखा देती हूँ कि अच्छी तरीके से इसका जो है peda बन गया है। तो अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप इस तरीके से बना सकते हैं और अगर आपके पास इस तरीके की रिंग है तो फिर तो बात ही क्या है। तो आपके पेड़े बहुत ही ज़्यादा सुंदर भी बनेंगे और खाने में तो ये टेस्टी हैं ही। तो आप इसमें बिल्कुल लास्ट में इसको पेड़े बनाते वक्त आप इसमें घी का यूज़ कर सकते हैं। पर देखिएगा मैं घी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मैं, मेरे पास मोल्ड है इस तरीके का, जो कुकी कटर आता है ये नॉर्मली वो है, आपको कहीं भी मिल जाएगा।
तो देखिएगा कितने ही ज़्यादा सुंदर जो है हमारे पेड़े बनकर तैयार हो रहे हैं। तो इसी तरीके से मैं सारे पेड़ों को बना लूँगी। तो देखिएगा मैं फिर से आपको इस रिंग के अंदर डाल के दिखाती हूँ कि आप इस तरीके से खूब सारा हाथ में मिश्रण लीजिएगा और इस तरीके से उंगलियों उंगलियों से दबा के इसके अंदर बिल्कुल फिट कर लीजिएगा और फिर इसको रिंग को आराम से उठाकर और आप इस तरीके से हल्के हाथों से इस पेड़े को निकाल सकते हैं। तो देखिएगा कितना ही ज़्यादा टेस्टी जो है और कितना ही ज़्यादा सुंदर जो है peda हमारा बन गया है। तो देखिएगा उसी तरीके से मैंने सारे पेड़ों को बनाकर अच्छी तरीके से तैयार कर लिया है। तो चलिएगा थोड़े से बादाम से मैं इसको गार्निश कर देती हूँ, इसको सजा देती हूँ, क्योंकि सजने के बाद तो इसकी जो है टेस्ट जो है वो ऑटोमेटिकली इतना बढ़ जाता है कि बहुत ही ज़्यादा। तो मैंने बहुत छोटे छोटे पेड़े बनाए हैं, क्योंकि छोटे छोटे पेड़ों के अंदर पता नहीं क्यों बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है, बिल्कुल डिफरेंट सा। बड़ों के अंदर इतना नहीं आता है फिर भी। तो देखिएगा मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ कि कितने ही ज़्यादा सॉफ्ट बन के तैयार हुए हैं बिना घी के। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुए हैं ये पेड़े। तो देखिएगा आप इसको इस तरीके के कंटेनर में भी स्टोर करके रख सकते हैं आराम से पाँच से छः दिन के लिए। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिएगा मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye and take care.